Hello guys, welcome to my channel evil rocks gaming. आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो गाइस आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कैसे आप इस बन्नी करैक्टर में कैसे आप हेयर को क्रिएट कर सकते हो, या किसी और करैक्टर में या फिर किसी एनिमल में आप कैसे हेयर को क्रिएट कर सकते हो। तो आज की वीडियो में हम इसके बारे में बात करेंगे। तो बाकी अगर आप लोगों ने हमारी पिछली ट्यूटोरियल वीडियो नहीं देखी है तो वो भी आप लोग जाकर चेक कर ले। बाकी मैं उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा और ऊपर दिए गए आई बटन में भी क्लिक करके आप उस वीडियो में जा सकते हो। और जो भी भाई लोग हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं वो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और नीचे दिए गए बेल आइकन को भी क्लिक कर दें ताकि हम कोई भी वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए आज की वीडियो को जल्दी से शुरू करते हैं। तो यहाँ पे आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हो कि हमारे पास एक बन्नी का करेक्टर है। तो इसमें अभी हमने कोई भी हेयर क्रिएट नहीं किया है, तो हमने इसमें हेयर क्रिएट करना है। तो वो हम कैसे करेंगे, तो यहाँ पे हम सबसे पहले बॉडी को सिलेक्ट कर लेते हैं। हम सबसे पहले बॉडी में हेयर क्रिएट करेंगे तो बॉडी को सिलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख रहे हो कि कंप्लीट बॉडी ही सिलेक्ट हो रहा है, जैसे कि ये रुमाल, बेल्ट और ब्रेसलेट वाला एरिया भी सिलेक्ट हो रहा है। तो अगर मैं इसमें हेयर क्रिएट कर दूंगा तो ये रुमाल में भी हो जाएगा हेयर क्रिएट, बेल्ट में भी हो जाएगा, ठीक है। तो इसको हमने अलग-अलग करना है। तो जैसे बॉडी को हमने अलग करना है और रुमाल को हमने अलग करना है, तो वो हम कैसे करेंगे, तो वो हम सबसे पहले कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप सबसे पहले व्यू पोर्ट को वायर फ्रेम में कर लें। उसके बाद यहाँ पे आप टैब प्रेस कर दें। टैब प्रेस करने के बाद यहाँ पे आप शिफ्ट प्रेस करके आप इसको इस तरीके से सिलेक्ट कर सकते हो। तो जैसे आप कंट्रोल और प्लस को प्रेस करोगे तो इसका सिलेक्शन जो है वो आगे आगे बढ़ता जाएगा। तो यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख सकते हो इस तरीके से जैसे ही मैं कंट्रोल और प्लस को प्रेस कर रहा हूँ तो ये आगे को बढ़ रहा है, सिलेक्ट हो रहा है। यहाँ पे आप सबसे पहले कंप्लीट सिलेक्ट कर लें, उसके बाद हम अनसेलेक्ट करेंगे जिस जिस एरिया में हमें नहीं चाहिए। तो यहाँ पे हमने बॉडी सिलेक्ट कर लिया है कंप्लीट। तो अब हम जिस एरिया में हमको नहीं चाहिए उस एरिया को अब हम अनसेलेक्ट करेंगे। जैसे ये ब्रेसलेट है कि क्या है, जो भी है भाई, इसको अब हम अनसेलेक्ट करेंगे। तो वो हम कैसे करेंगे, यहाँ पे कंट्रोल प्रेस करके आप जिस भी एरिया में नहीं चाहिए वहाँ पे आप सिलेक्ट कर लें। जब आप कंट्रोल और माइनस को प्रेस करोगे तो ये अनसेलेक्ट होता जाएगा वो, वो एरिया आपका। जैसे हमने कंट्रोल प्लस से हमने सेलेक्ट किया था वैसे हम कंट्रोल माइनस से हम अनसेलेक्ट कर सकते हैं। तो हमें ऐसे नहीं करना है, हम सिर्फ कंट्रोल प्रेस करके ही हम करेंगे। जिस एरिया में हमें नहीं चाहिए उस एरिया को हम सिलेक्ट करके अनसेलेक्ट करेंगे। तो इस तरीके से आप कर सकते हो। और यहाँ पे ये बेल्ट है, बेल्ट को भी हम अनसेलेक्ट करेंगे। पहले हम ये जो अंडे से हैं, जो दो अंडे हैं, इसको हम अनसेलेक्ट करेंगे। तो इस तरीके से हम रुमाल को भी कर लेंगे, सारी चीज़ों को हम इस तरीके से करेंगे। पॉइंट बाय पॉइंट भी आप अनसेलेक्ट कर सकते हो। तो हम इस तरीके से सारा कंप्लीट अनसेलेक्ट कर लेते हैं जल्दी से। तो यहाँ पे हमने सारा अनसेलेक्ट कर लिया है जिस भी एरिया में हमने हेयर को क्रिएट नहीं करना है।
तो अब हम क्या करेंगे, अब हम इन दोनों को जो सिलेक्टेड एरिया है और अनसिलेक्टेड एरिया है, इन दोनों को हम अलग-अलग करेंगे। तो वो हम कैसे करेंगे, अभी ये जुड़ा हुआ है आपस में, तो इन दोनों को अब हम अलग करेंगे। तो यहाँ पे आप राइट क्लिक कर दें। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे नीचे आ जाए, नीचे यहाँ पे सेपरेट दिया हुआ है, सेपरेट में चले जाएं। सेपरेट में जाने के बाद यहाँ पे सिलेक्शन दिया हुआ है, सिलेक्शन में आप जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो स्क्रीन पे कि हमारा जो सिलेक्टेड एरिया है और अनसिलेक्टेड एरिया है वो अलग-अलग हो चुका है। तो अब हम यहाँ पे टैब प्रेस करके बाहर आ जाते हैं। तो अब हमने सिर्फ बॉडी वाले पार्ट्स में ही सिर्फ हमने हेयर क्रिएट करना है। तो अब हम सिर्फ बॉडी वाले पार्ट को सिलेक्ट कर लेंगे। तो अब आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख रहे हो कि अब हमारा दूसरा जो पार्ट्स है, बेल्ट वाले और रुमाल वाले, ये सिलेक्ट नहीं हो रहे हैं। तो हमने इन दोनों को अलग-अलग कर दिया है। तो अब हम इसमें हेयर क्रिएट करके आपको दिखाते हैं। तो गाइज़ अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दें। तो यहाँ पे आप सबसे पहले पार्टिकल प्रॉपर्टीज़ में चले जाएँ। तो पार्टिकल प्रॉपर्टीज़ में जाने के बाद यहाँ पे आप एक न्यू ऐड कर ले पार्टिकल। तो न्यू पार्टिकल ऐड करने के बाद यहाँ पे आप हेयर में क्लिक कर दें। जैसे ही आप हेयर में क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपका हेयर क्रिएट हो जाएगा। तो अभी इसकी लेंथ काफ़ी ज़्यादा है, तो हमने इसका लेंथ को कम करना है। तो वो हम कैसे करेंगे, तो यहाँ पे आप इमिशन देख रहे हो, इमिशन में आप क्लिक कर दें। तो इमिशन में क्लिक करने के बाद यहाँ पे हेयर लेंथ दिया हुआ है, हेयर लेंथ को आप जितना कम करोगे तो ये उतना छोटा होते जाएगा। तो हम यहाँ पे हेयर का लेंथ 0.01 रख लेते हैं, बाकी आप अपने अकॉर्डिंगली कर सकते हो एडजस्ट, जितना आपको हेयर का लेंथ चाहिए उतना आप रख सकते हो। तो यहाँ से आप नंबर बढ़ा सकते हैं हेयर के, जितना आपको चाहिए हेयर उतना आप कर सकते हो। तो अभी यहाँ पे 1000 दिया हुआ है, तो हम इसको 8000 कर देते हैं। फिर यहाँ पे आप चिल्ड्रन में चले जाएँ। चिल्ड्रन में जाने के बाद यहाँ पे इंटरपोलेटेड दिया हुआ है, तो इसमें आप क्लिक कर दें। तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, display amount, render amount, length, length को भी आप यहीं से बढ़ा सकते हो, और डिस्प्ले अमाउंट मतलब हेयर के अमाउंट्स को भी आप यहाँ से बढ़ा सकते हो, घटा सकते हो, जितना आपको चाहिए उतना आप रख सकते हो। फिर यहाँ पे आप क्लम्पिंग में चले जाएँ। क्लम्पिंग में जाने के बाद यहाँ पे क्लम्प को आप थोड़ा सा बढ़ा दें, अपने अकॉर्डिंगली आप इसको सेट कर सकते हो। फिर यहाँ पे आप रफनेस में चले जाएँ। रफनेस में जाने के बाद यहाँ पे एंड पॉइंट दिया हुआ है, एंड पॉइंट को भी आप अपने अकॉर्डिंगली बढ़ा घटा सकते हो। हम यहाँ पे 0.001 कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे रैंडम दिया हुआ है, रैंडम को भी आप थोड़ा सा बढ़ा लें। हम यहाँ पे 0.004 रख लेते हैं, बाकी आप अपने अकॉर्डिंगली रख सकते हो। तो ये लीजिए हमने हेयर क्रिएट कर दिया है। तो अब हम चाहते हैं कि हम इस हेयर को थोड़ा सा कॉम्ब कर दें, तो वो हम कैसे करेंगे। तो यहाँ पे ऊपर आप लोग देख रहे हो एक बार दिया हुआ है ऑब्जेक्ट मोड का, तो इसमें आप क्लिक करें। नीचे आप लोग सबसे नीचे आ जाएं यहाँ पार्टिकल एडिट में। फिर यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे। यहाँ पे आपको कॉम का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो कॉम में आप क्लिक कर दें तो इस तरीके से आप इसको कॉम कर सकते हो अपने हेयर को।
यहाँ आप स्क्रीन पे चेक कर सकते हो। इस तरीके से हम हेयर को कॉम कर सकते हैं। तो इसी तरीके से हम बाकी कंप्लीट बॉडी में भी कॉम कर लेते हैं। फिर उसके बाद आप यहाँ पे tool and work space setting में चले जाएँ। फिर यहाँ पे व्यू पॉइंट डिस्प्ले में चिल्ड्रन दिया हुआ है नीचे, तो इसको टिक कर लें आप। तो अगर आपको लग रहा है कि ये हमने कुछ ज़्यादा ही कॉम कर दिया है, ये हेयर कुछ ज़्यादा ही नीचे बैठ गया है, तो हमने क्या करना है, यहाँ पे पफ का ऑप्शन दिया हुआ है, तो पफ, पफ को हमने सेलेक्ट कर लेना है। तो पफ को हम, तो जहाँ जहाँ आपको हेयर का पफ चाहिए तो उस एरिया में आप इसे इस तरीके से कर सकते हो। यहाँ पे आप लोग चेक कर सकते हो स्क्रीन में। तो इसी तरीके से हम बाकी कंप्लीट बॉडी में कर लेते हैं जहाँ जहाँ हमें ज़रूरत है। तो यहाँ पे एक कट का ऑप्शन भी दिया हुआ है, तो जिस भी एरिया में आपको हेयर नहीं चाहिए उस एरिया में आप कट कर सकते हो। और अगर आप अपने ब्रश के साइज़ को बढ़ाना चाहते हो तो एफ प्रेस करके आप अपने ब्रश के साइज़ को भी बढ़ा सकते हो। तो यहाँ पे हमने बॉडी का हेयर कंप्लीट कर लिया है। तो अब मैं इसके फेस का हेयर को क्रिएट करूँगा, तो उसे भी हम जल्दी से क्रिएट कर लेते हैं। प्रोसेस वही सेम है, तो जैसा हमने पीछे किया था उसी तरीके से हम इसके भी आइज़ को और फेस को अलग-अलग कर लेंगे, क्योंकि अगर मैं सिलेक्ट कर लूँगा कंप्लीट में तो इसके आइज़ में भी हेयर क्रिएट हो जाएंगे। तो आइज़ को और मैं फेस को अलग-अलग कर लूँगा। उसके बाद हम फेस को सिलेक्ट करके फिर इसमें भी हम उसी तरीके से हेयर को क्रिएट करेंगे। तो जल्दी से हम इसको क्रिएट कर लेते हैं। तो ये लीजिए, हमने फेस में भी हेयर को क्रिएट कर लिया है। तो इस तरीके से आप भी हेयर क्रिएट कर सकते हो। तो गाइज आज की हमारी ये वीडियो यहीं तक थी। अगर आप लोगों ने हमारी पुरानी ट्यूटोरियल वीडियोस नहीं देखी हैं तो वो भी आप लोग जाकर चेक कर सकते हो। उसमें मैंने बताया है आपको कि कैसे आप करेक्टर को क्रिएट कर सकते हो और कैसे आप उस करेक्टर में मटेरियल भर सकते हो, कैसे आप उस करेक्टर को वॉक करा सकते हो, कैसे आप दो करेक्टर के बीच में फाइट करा सकते हो। इन सारी चीज़ों की वीडियो मैंने ऑलरेडी बनाई हुई है। बाकी मैं उन वीडियोस का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा और ऊपर दिए गए आई बटन में भी क्लिक करके उन वीडियोस में आप जा सकते हो। और जो भी भाई लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं वो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और नीचे दिए गए बेल आइकन को भी क्लिक कर दें ताकि हम कोई भी वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुँचे। Thank you for watching this video.